Hare Krishna, Srila Prabhupada की जय। हम लोग इस लेक्चर में उत्तम भक्ति की परिभाषा पे चर्चा कर रहे हैं, स्पेशली भक्ति रसामृता सिंधु बिंदु के दृष्टिकोण से। तो जैसे मैंने बताया था कि विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर आ, की इस बुक का जो मेन थीम है वो है सहजों को काटना, आपको समराइज़ करना और इस तरह से उसको ब्रीफ में, समरी में बताना, एक संक्षेप में इस तरह से बताना कि जिससे वो समझने में बहुत आसानी हो जाए। सो ऑफ कोर्स उत्तम भक्ति की बात आती है तो विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर रूपा गोस्वामी के उसी श्लोक को कोट कर रहे हैं जो उन्होंने उनकी रचना है भक्ति रसामृता सिंधु का one point one point eleven, और वो है अन्य अभिलाषिता शून्यम ज्ञान कर्मादि अनावृतम अनुकूलेन कृष्ण अनुशीलनम इति भक्तिरुत्तमा। तो आप ये श्लोक देख भी सकते हैं अभी स्क्रीन पे। सो, uh, इस श्लोक में uh, वैसे तो सिंपल मीनिंग है श्लोक का। भक्ति क्या है? अन्य अभिलाषिता शून्यम। अन्य अभिलाषाएं, भगवान की सेवा को छोड़ के और अन्य अभिलाषाएं जब शून्य हो जाएं और बाकी कुछ इच्छाएं नहीं रह जाए। ज्ञान कर्मादि अनावृतम, जब भक्ति में ज्ञान मतलब ज्ञान मतलब मुक्ति की इच्छा और कर्म मतलब भोग की संसारी इच्छाएं, अनावृतम वो ना रह जाए। और क्या हो भक्ति में? आनुकूलेन कृष्णानुशीलनम, शीलनम, शीलनम मतलब कि भगवान के लिए कुछ चेष्टा की जाए, कुछ सेवा की जाए, कैसे? अनुकूल भाव से, प्रतिकूल भाव से नहीं, भगवान की प्रसन्नता के लिए। तो इसको कहते हैं भक्ति उत्तम, इसको उत्तम भक्ति कहते हैं, टॉप मोस्ट भक्ति। अब विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने श्लोक पे अपनी इंसाइट्स दी हैं, अपना अपना दृष्टिकोण दिया है, जो मेन मैसेज इस श्लोक से निकालना है, जिस पे हमें फोकस करना चाहिए। वैसे तो रूपा गोस्वामी ने सब कुछ एक्सप्लेन किया है, मगर प्रॉब्लम यह है कि हम लोग को ये समझ नहीं आता कि किस पॉइंट पे फोकस किया जाए, किस पॉइंट पे फोकस नहीं किया जाए। बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं। अब हम भक्ति शास्त्र पढ़ते हैं तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, फिर व्यक्ति कंफ्यूज हो जाता है क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो विश्वनाथ ठाकुर ने मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे हैं इसमें, इस श्लोक में समझने वाले। सबसे पहली बात है, विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर सीधा यहाँ पे लिख रहे हैं इस इस श्लोक को एक्सप्लेन करते हुए, हाँ, अस्य अर्थ एक लाइन में, सबसे पहले एक लाइन में एक्सप्लेन कर रहे हैं, फिर उस पर कमेंट्री देंगे। अन्य अभिलाष ज्ञान कर्मादि रहित श्री कृष्णम उद्देश्य अनुकूल्येन काय वान मनोभिर जावती क्रिया सा भक्ति। भक्ति क्रिया है। अब ये वर्ड रूपा गोस्वामी ने इस्तेमाल नहीं किया है। रूपा गोस्वामी ने कहा है शीलनम, और शीलनम को विश्वनाथ ठाकुर ने बहुत इजी शब्द लिया है। जैसे मैंने बताया था कि लैंग्वेज इजी है। शीलनम को रूपा गोस्वामी लिख रहे हैं चेष्टा, कि चेष्टा ठीक होनी चाहिए। अब चेष्टा को एक्सप्लेन कर रहे हैं आगे, बट विश्वनाथ ठाकुर एक सिंपल ले मैन टर्म्स में लिया है कि हिंदी हिंदी वाले ही समझ जाएगा क्रिया क्या है। क्रिया होनी चाहिए, भक्ति क्रिया है, मन वचन और शरीर से भगवान के लिए कुछ करना है। जब मैं कृष्ण कॉन्शियस में आया था तो तो मुझे लगता था कि भक्ति मेडिटेशन करना है, आंख बंद करके समाधि में जाना है। और जब बिल्कुल नया नया था तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि डिवोटीज बोल रहे थे कुछ सेवा करो, तो मैं सोचता था क्या है, मतलब यहाँ पर मैं झाड़ू मारने आया हूँ, प्रसाद बांटने आया हूँ, मतलब वो मेडिटेशन कहाँ है, समाधि <laughs> कहाँ है, ये सब बातें थी। बट बाद में समझ आया कि प्रभुपाद ने nectar of devotion में भी लिखा है अपने कि भक्ति इज़ एक्टिविटीज़. तो मैं सोचता था ये अजीब सी चीज़ है, मगर फिर बाद में समझ आया कि ध्यान का रास्ता अलग है, भक्ति का रास्ता बिल्कुल अलग है। जब किसी से प्रेम होता है, जब किसी को हम लाइक करते हैं तो उसके लिए हम कुछ करते हैं, बैठ नहीं जाते कोने में, कोने में बैठ के नहीं कहते आई लव यू, इसका कोई मतलब नहीं है। तो क्रिया सा भक्ति वेरी इंपॉर्टेंट। आप विश्वनाथ ठाकुर की जीनियसनेस देखिए कि वो एसेंस निकाल लिया उन्होंने, और फिर भक्ति के परिभाषा देते हुए विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर का प्रेजेंटेशन स्टाइल मैंने बताया था कि बहुत आसान है कि बच्चे को भी समझ आ जाए। तो भक्ति के परिभाषा को दो दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, टू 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 टू, बस ऐसे आप समझ लो, टू फॉर्मूला टू। भक्ति क्या है तो वो लिख रहे हैं अन्यभिलाषिता शून्यम ज्ञान कर्मादि अनावृतम आनुकूलेन कृष्णानुशीलनम भक्तिर उत्तमा। तो विश्वनाथ ठाकुर कह रहे हैं कि इसमें दो शब्द हैं, भक्ति उत्तमा, दो शब्द हैं, भक्ति और उत्तमा। भक्ति कैसी भक्ति? उत्तम, उत्तम मतलब टॉप मोस्ट, शुद्ध, तीन गुणों के जो परे है, निर्गुण, उत्तम भक्ति। जिस उत्तम भक्ति से उत्तम श्लोक को आ, आ, को को हम आनंद दे सकते हैं। Srila Prabhupada लिख रहे हैं, if you want to come in contact with Krishna who is pure, you must be pure. भगवान जो परम शुद्ध है, कृष्ण भगवान, उनको प्राप्त करने के लिए आपको भी परम शुद्ध होना पड़ेगा।
तो शुद्ध भक्ति, उत्तमा और शुद्ध, उत्तमा और भक्ति दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। अब भक्ति के दो पार्ट हैं, फिर वो कह रहे हैं हाँ, अनुकूल ना अनुशीलनम, जो इस श्लोक में आ रहा है। अब भक्ति कैसे होनी चाहिए? अनुकूल और अनुशीलन। अनुकूल भाव होना चाहिए, प्रतिकूल भाव नहीं होना चाहिए। तो उसका एग्जाम्पल दे रहे हैं, जैसे जैसे चानूर मुष्टिक है। चानूर मुष्टिक जब लड़ रहे थे भगवान से, भगवान को बड़ा आनंद आ रहा था, मगर भाव प्रतिकूल था, भाव मारने का था, तो वो भक्ति थोड़े ना। सो इसलिए अनुकूल ही है ना, भाव अनुकूल होना चाहिए। अब अनुकूल है ना और अनुशीलनम, अनुशीलनम भक्ति कैसी होनी चाहिए? अनुशीलनम, अनुशीलनम मतलब शीलनम मतलब कुछ क्रिया करनी चाहिए। और अनु अनु लगा रहे हैं, अनु को विश्वनाथ ठाकुर कह रहे हैं कि कि ये भक्तों के भक्तों के डायरेक्शंस में, गुरु के डायरेक्शन में अनुसरण करते हुए, अनुसरण करते हुए भक्तों का कुछ करना चाहिए, उनसे सीख के, शास्त्रों से सीख के करना चाहिए, अपने मन से तो नहीं करते रहेंगे। दो पार्ट हो गए। फिर उसके बाद अनुकूलना भी दो पार्ट का है, पॉजिटिव और नेगेटिव। अनुकूलना का दो एग्जाम्पल है, पॉजिटिव नेगेटिव। पॉजिटिव एग्जाम्पल तो है अनुकूलना का, जिसमें अनुकूल भाव होना चाहिए, जैसे यशोदा माँ। यशोदा माँ, विश्वनाथ ठाकुर लगे रहे कि यशोदा माँ एक बार दूध उबाल रही थी और दूध उबालते उबालते दूध बाहर गिरने लगा। कृष्ण के लिए उबाल रही थी, कृष्ण उनके गोदी में थे, आराम से बैठे हंस रहे हैं। जब दूध गिरने लगा, यशोदा माँ ने कृष्ण को साइड में रख दिया और दूध बचाने चली गई, क्योंकि दूध भी वो कृष्ण के लिए उबाल रही थी। अब यहाँ पे कृष्णा रोने लगे, रोने जो भी लगे। तो क्या ये भक्ति है? वेल, भक्ति है, क्योंकि ऑल्दो कृष्णा रो रहे हैं, मगर यशोदा माँ का भाव अनुकूल है, वो दूध भी कृष्ण के लिए ही बचाने गई है, कृष्ण को आनंद देने के लिए। तो इसलिए ये भक्ति होगी। देखने में लगता है कि कृष्णा दुखी हो रहा है तो ये भक्ति थोड़े ना, मगर विश्वनाथ ठाकुर कह रहे हैं कि भक्ति है क्योंकि भाव अनुकूल है, वो दूध भी कृष्ण के लिए ही बचा रही थी। अब वो टेम्परली कृष्णा रो रहे हैं, जैसे ही फिर दूध लेके आएंगी, पिलाएंगे, कृष्णा खुश हो जाएंगे। ये पॉजिटिव एग्जाम्पल है अनुकूल का। नेगेटिव एग्जाम्पल अनुकूल का है चानूर मुष्टिक, कि वो मार रहे हैं, भगवान को आनंद मिल रहा है, मगर भाव अनुकूल नहीं है। इसलिए भक्ति केवल भगवान को आनंद देना नहीं है, अनुकूल भाव से आनंद देना है। तो ऐसा नहीं है कि आ, कि आ, कि आ, भगवान को आनंद मिल रहा है काफ़ी है, आपका भाव क्या है?
That's important. जैसे फॉर एग्जांपल जो जो माँ बाप हैं, अब बच्चा जब खेल रहा होता है, छोटा बच्चा होता है, इतना सा इतना सा लगा लो, इतना सा, या कितनी एज होगी, एक साल का या छः छः सात महीने का, तो वो छः सात महीने का बच्चा पालने में खेलता रहता है तो माता पिता को बड़ा अच्छा लगता है। तो क्या, मगर पॉइंट ये है कि बच्चे को माँ बाप से कुछ लेना देना नहीं है, वो तो अपने में ही हाथ पांव चला रहा है, उसका भाव अनुकूल प्रतिकूल कुछ भी नहीं है, बस पेरेंट्स को मज़ा आ रहा है उसको देखने में। तो एक तरह से वो ये नहीं कह सकते कि वो माता पिता की भक्ति कर रहा है, उसको तो पता ही नहीं वो क्या कर रहा है, उसको तो ये भी नहीं पता वो क्या कर रहा है। तो ऐसे ही भक्ति में इसलिए ज़रूर आनंद मिलना भगवान को एक पार्ट है, दूसरा पार्ट है अनुकूल भाव। आपका भाव ही होना चाहिए भगवान को आनंद देने का, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये दो एग्जाम्पल दिए अनुकूल में। और फिर अनुशीलना में फिर से दो पार्ट हैं, चेष्टा रूपा भाव रूपा। भगवान के लिए कुछ करना है, कैसे करना है? क्रियाओं से। अब वो क्रियाएं जो हैं वो उन क्रियाओं के पीछे क्या है, या तो चेष्टा हो सकती है या भाव हो सकता है। जब हम कुछ करते हैं तो रोबोट की तरह थोड़े ना कर रहे हैं, कुछ होगा ना अंदर तभी तो कर रहे हैं। तो या तो इच्छा होगी करने की, चेष्टा रूपा, भाई मैं भगवान के लिए करना चाहता हूँ, या भाव होगा कि भगवान के लिए करूँगा तो भगवान को बहुत अच्छा लगेगा। तो जो जो नए भक्त होते हैं वो चेष्टा रूपा में होते हैं, शास्त्र से सुन के कुछ करना चाहते हैं, मैं कुछ करना चाहता हूँ। एडवांस डिवोटी भाव में होते हैं, उनकी इच्छा भाव का रूप ले लेती है, चेष्टा रूपा भाव रूपा। आप देख रहे हैं तो भक्ति में दो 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 चीज़ें आ रही है, अनुकूल अनुशील, अनुकूल में दो एग्जाम्पल्स, अनुशील में चेष्टा रूपा भाव रूपा। फिर चेष्टा रूपा भी दो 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 तरह के, प्रवृत्तियात्मक निवृत्तियात्मक। भगवान के लिए अगर कुछ करना है, कुछ इच्छा है आपकी और इच्छा से कुछ करते हो शरीर से और वाणी से, तो वो प्रवृत्ति आत्म निवृत्ति, कुछ करते हो और कुछ नहीं करते। वो हर चीज़ करते हो जिससे भक्ति बढ़े, वो हर चीज़ नहीं करते जिससे भक्ति ना बढ़े, अवॉइड करते हैं। और फिर उसके बाद चेष्टा रूपा भक्ति में भी दो और दो और पार्ट है, साधना रूपा और कार्य रूपा, वो भी पार्ट है। तो इस तरह से दो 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 चल रहे हैं। और फिर जो उत्तमा भक्ति है, तो भक्ति और उत्तमा हमने बोला था, भक्ति तो हो गया, उत्तमा भक्ति है टॉप मोस्ट भक्ति, उसके भी दो पार्ट है, वो इस श्लोक में आता है। एक है अन्यभिलाषिता शून्यम, दूसरा है ज्ञान कर्मादि अनावृतम, दो पार्ट। तो भक्ति को उत्तम बनाने के लिए दो चीज़ें चाहिए, सारी अभिलाषाएं शून्य होनी चाहिए, भक्त सेवा की अभिलाषा को छोड़ के अन्य अभिलाषाएं, और ज्ञान कर्मादि अनावृतम, ज्ञान और कर्म की आ, का मिक्सचर नहीं होना चाहिए।
तो सारी अभिलाषाएं शून्य शून्य होनी चाहिए। इसके भी दो पार्ट हैं, अन्य अभिलाषा प्लस ता। रूपा गोस्वामी ने लिखा है अन्य अभिलाषे ता शून्यम। अभी तक मैं बोल रहा था अन्य अभिलाषा शून्यम, मगर एक्चुअली ध्यान से देखेंगे श्लोक में लिखा है अन्य अभिलाषे ता, तो अन्य अभिलाषे ता का भी दो पार्ट है, अन्य अन्य अभिलाष और ता। तो विश्वनाथ ठाकुर इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। अन्य अभिलाष तो ठीक है, सारी अभिलाषाएं सेवा के बिना छोड़ दें, शून्य। ता क्यों लगाया है? ता इसलिए लगाया है ये बताने के लिए कि अन्य अभिलाष, अन्य अभिलाषे ता, जैसे फॉर एग्जाम्पल हम कहते हैं ममता, तो ममा मतलब होता है मेरा, ममता होता है मतलब कि मेरापन, मेरे बच्चे से ममता है, ये सिर्फ मेरा नहीं है, ये माँ का भी बच, माँ भी कहेगा बच्चा मेरा है, पिता भी कहेगा बच्चा मेरा है, बट माँ के ममता है बच्चे से, मेरापन ज़्यादा है। पिता का मेरापन हो सकता है कम हो, माँ का तो है ही। तो ता मतलब इमोशंस, इमोशंस लाने के लिए यहाँ पे ता बोला जा रहा है। तो रूपा गोस्वामी इंडिकेट कर रहे हैं कि अभिलाषा शून्य होनी चाहिए, सिर्फ मन और बुद्धि में नहीं, बाहर से नहीं, हृदय, हृदय के अंदर जो छुपे हुए भावनाएं हैं उसमें भी कोई खोट ना होना चाहिए, उसमें भी भौतिक इच्छाएं नहीं होनी चाहिए, उसमें भी केवल भगवान की सेवा की इच्छा होनी चाहिए। सिर्फ भावना, सिर्फ भावनाओं की बात नहीं है, इच्छाएं, अगर इच्छाओं के दृष्टिकोण से भी लें, कहने का मतलब है कि हृदय के अंदर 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 बिल्कुल एंड पॉइंट पे जाके कोर ऑफ हार्ट में भी भोग की इच्छाएं नहीं होनी चाहिए। हो सकता है बाहर से इच्छाएं नहीं हो, अंदर घुसी पड़ी हो, इसलिए ता लगाया, न अभिलाषे ता शून्यम। तो वो एग्जाम्पल भी दे रहे हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल कभी मान लीजिए एक्सीडेंट हो गया किसी का और वो पानी में गिर गया, डूब रहा है, तो वो कभी कभी पुकारे हे कृष्णा मेरी मदद करो, तो वो भक्ति है। वेल उसका ये बोलने से भक्ति खराब नहीं होगी। वैसे तो हम भगवान से कोई मदद नहीं मांगते, सेवा नहीं मांगते, भगवान जो करें ठीक है, डूबे तो ठीक है, बचे तो ठीक है, खुद कोशिश कर सकते हो बचने की, मगर इससे भक्ति खराब नहीं होगी क्योंकि उस टाइम अपने आप मुंह से निकलेगा, रिफ्लेक्स है, मगर स्वभाव नहीं है भगवान से मांगने का। अंदर हृदय में भगवान से मांगने की इच्छा नहीं, मगर वो बाई चांस निकल जाएगा, तो इसलिए वो लगा रहे हैं ता। कुछ सिचुएशंस में ऐसा हो जाता है, मगर हमें भक्त का स्वभाव देखना चाहिए। ता से मतलब स्वभाव है, ये समझ लीजिए। स्वभाव में भी, केवल विचारों में नहीं, स्वभाव में भी भगवान की सेवा को छोड़ के कोई इच्छा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ट्रांसफॉर्म हो जाना चाहिए आपको। ता से ट्रांसफॉर्म, <laughs> अन्य वाले से ता।
रूपा गोस्वामी डिमांड कर रहे हैं, वो टॉप मोस्ट भक्ति है। और फिर उसके बाद उत्तमा भक्ति में दूसरा है ज्ञान कर्मादि अनावृतम। ज्ञान कर्मादि अनावृतम के भी दो पार्ट हैं, ज्ञान और कर्म। सो शुद्ध भक्ति वो है जो ज्ञान कर्म से ढकी नहीं हुई। अब विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर बिल्कुल क्लियर कर रहे हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि जनरली लोग बोलते हैं कि वेल डिवोटीज़ तो ज्ञानी नहीं होते। वेल विश्वनाथ ठाकुर लिख रहे हैं यहाँ पर डिवोटीज़ के बारे में, आ, ज्ञान कर्मादि अनावृतम ज्ञानम अत्र निर्वेद भ्रम अनुसंधानम। यहाँ पे रूपा गोस्वामी विश्वनाथ ठाकुर लिख रहे हैं, रूपा गोस्वामी को कोट करते हुए, ज्ञान से ढकी नहीं होनी चाहिए भक्ति। वो कौन सा ज्ञान है? यहाँ पे ज्ञान शून्य नहीं कह रहे, ज्ञान शून्य कह देंगे तो, तो चलो आप कह सकते हो भक्त को ज्ञान से कुछ लेना देना नहीं, मगर ज्ञान से ढका नहीं होना चाहिए। कौन से ज्ञान से? वो उस ज्ञान से जिसका लक्ष्य मुक्ति, भ्रम अनुसंधानम। मगर न तो भजनीय तत्व अनुसंधानम, मगर तत्व अनुसंधानम का ज्ञान होना चाहिए। ये तो नॉलेज कृष्णा कौन है, भक्ति क्या है, ये तो समझ सिद्धांत के समझने की कोशिश करनी चाहिए, वैसा ज्ञान होना चाहिए। मगर जिस ज्ञान में मुक्ति की इच्छा है वो ज्ञान छोड़ दो, रूखा सूखा ज्ञान। इसलिए कह रहे हैं ज्ञान से ढका नहीं होना चाहिए। ज्ञान शून्य बोलते तो भक्ति का ज्ञान भी आउट हो जाता। और कर्म अनावृतम, कैसा कर्म नहीं होना चाहिए, ढका होना चाहिए। स्मार्तम नित्य नैमित्तिक आदि, बिल्कुल क्लियर कर दिया विश्वनाथ ठाकुर ने। मैंने पहले आपको बताया था लेक्चर में, विश्वनाथ ठाकुर लैंग्वेज घुमा नहीं रहे, अलंकार यूज़ नहीं कर रहे, क्लियर लैंग्वेज। और हिंदी है, हिंदी हिंदी वाले भी समझ जाएंगे। देखो कर्म क्या है, स्मार्तम नित्य नैमित्तिक आदि, उन कर्मों की बात कर रहे हैं। भक्ति में वो नहीं करना चाहिए, भक्ति में जो जो जिन कर्मों का लक्ष्य कुछ प्राप्त करना है, स्वर्ग प्राप्त करना है या कोई इच्छाएं प्राप्त करना है, वो सब कर नहीं करते हम, जो शास्त्र में मेंशन्ड है। मगर न तो भजनीय परिचर्या आदि, मगर उन कर्मों की बात नहीं कर रहे यहाँ पर। कर्म शून्य नहीं है, वो कर्म तो करने चाहिए जिससे भगवान की सेवा हो, परिचर्या हो, जैसे डीटी वर्शिप हो गई, सेवा हो गई, क्लीनिंग हो गई, वो सब तो करते ही, कुकिंग हो गई। तो इस तरह से विश्वनाथ ठाकुर ने क्लियरली एक्सप्लेन कर दिया। जो डाउट्स होते हैं माइंड में उन्हीं को उठा के वो क्लियर किया हुआ है। अब ये सारे डाउट्स होते हैं माइंड में, ये विश्वनाथ ठाकुर ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है। इस तरह से उन्होंने उत्तम भक्ति की परिभाषा दी है। पैराग्राफ वन है भक्ति रसामृता सिंधु बिंदु का शुरुआत है, जिसमें वो उत्तम भक्ति डिफाइन कर रहे हैं दो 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 के फॉर्मूले से। प्रेजेंटेशन आसान है, लैंग्वेज आसान है और एसेंस पकड़ लिया उन्होंने। सो, अब हम आगे देखेंगे, आगे विश्वनाथ ठाकुर और क्या बताना चाहते हैं अपनी किताब में। Hare Krishna, Srila Prabhupada की जय।